रोशनी पांचवी कक्षा की छात्रा थी। वह बहुत मेधावी थी। रोशनी को पढ़ाई लिखाई के साथ चित्रकारी करना बहुत भाता था। जब भी समय मिलता, वह तुरंत Drawing शीट पर ढेरों रंग लेकर बैठ जाती। यूँ तो वह मात्र ग्यारह वर्ष की थी, किंतु तीन वर्ष की अवस्था से ही वह कॉपी किताबों पर आड़ी टेढ़ी रेखाएँ खींचकर अपने आप ही चित्र बना डालती थी। उसकी माँ रीना अपनी होनहार बेटी को देखकर बेहद गर्व करती थी। रोशनी के पिता विदेश में कार्यरत थे। वर्ष में एक बार ही अवकाश लेकर आ पाते थे। माँ रीना एक सरकारी संस्थान में कार्यरत थीं। उसको अक्सर अपने सहकर्मियों से यह सुनना पड़ता था कि घर में पिता की कमी रोशनी को कभी भी एक संपूर्ण व्यक्तित्व में नहीं ढालने देगा। अपने सहकर्मियों और रिश्तेदारों की बातों से रीना परेशान हो जाती थी, लेकिन फिर वह दुगने जोश से अपनी बेटी का भविष्य संवारने में जुट जाती थी। रीना को लिखने का शौक था। उसकी रचनाएँ अक्सर पत्र पत्रिकाओं में छपती रहती थीं। यहाँ तक कि उसकी दो पुस्तकें भी प्रकाशित हो चुकी थीं। रीना बाल कहानियाँ अधिक लिखती थीं। रोशनी किताबों में लेखक के स्थान पर अपनी मम्मी का नाम और फोटो देखकर बहुत खुश होती और कहती थी,
मम्मी, मैं भी एक दिन आपके जैसी बनूँगी। देखना, फिर मेरी फ़ोटो भी पत्र पत्रिकाओं में छपेगी।
रोशनी की भोली बातें सुनकर रीना उसे गोद में उठा लेती और प्यार से उसे समझाती, हाँ हाँ क्यों नहीं, मेरी बिटिया ज़रूर नाम कमाएगी। रीना ने भी अपनी बेटी की चित्रकला को उभारने का कोई मौका नहीं छोड़ा। उसने रोशनी को चित्र बनाने के लिए तरह-तरह के रंग और तूलिकाएँ दिलवाई हुई थीं। हर तरह की शीट रोशनी के पास थी। रीना के घर में समाचार पत्र तथा पत्रिकाएँ आती थीं। धीरे-धीरे रोशनी पत्र पत्रिकाएँ पढ़ने का आनंद उठाने लगी थी। एक दिन रोशनी ने समाचार पत्र में चित्रकला प्रतियोगिता के बारे में पढ़ा। चित्रकला प्रतियोगिता का आयोजन एक प्रसिद्ध संस्था कला एवं संस्कृति द्वारा किया जा रहा था।
कला एवं संस्कृति नामक संस्था समय-समय पर लोगों की प्रतिभा उभारने के लिए ऐसी प्रतियोगिताएँ आयोजित करती रहती थीं। इन प्रतियोगिताओं के माध्यम से विजेताओं को देश भर में पहचान मिलती थी और उनकी कला को ऊंचाइयों पर पहुँचाने के रास्ते मिल जाते थे। चित्र का विषय प्रदूषण पर रोक रखा गया था। रोशनी ने तुरंत पेंसिल और शीट उठाई और अपने मन में कुछ सोचकर प्रदूषण पर रोक विषय पर चित्र बनाने लगी। शाम को जब रीना ऑफ़िस से आई तो रोशनी ने वह चित्र माँ के सामने रख दिया। रीना चित्र देखकर दंग रह गई। मात्र दस ग्यारह वर्ष की बच्ची अपनी कल्पना के रंगों की उड़ान इतनी खूबसूरती से दर्शा सकती है। यह देख रीना अपनी बच्ची की कुशाग्रता पर झूम उठी। उसने चित्र को ध्यान से देखा। रोशनी ने सभी प्रकार के प्रदूषणों को संकेतों से बनाकर उनमें इतनी कुशलता से रंग भरे थे कि कोई भी यह कह उठता कि यह चित्र किसी कुशल चित्रकार ने ही बनाया है, एक छोटी बच्ची ने नहीं। रीना ने तुरंत वह चित्र प्रतियोगिता में भाग लेने के लिए कला एवं संस्कृति विभाग में भिजवा दिया। जब इस चित्रकला प्रतियोगिता का परिणाम आया तो उसमें रोशनी को प्रथम पुरस्कार मिला। पुरस्कार की घोषणा सभी मुख्य समाचार पत्रों में छपी थी और उसमें रोशनी का नाम सबसे ऊपर था। यह देखकर रीना की आँखों से खुशी के आँसू बह निकले। रोशनी को इस Adhbhut Pratibha के लिए प्रमाण पत्र के साथ ही ग्यारह हज़ार रुपए का नकद पुरस्कार भी प्रदान किया गया और समय-समय पर उसके चित्रों को प्रदर्शनी में शामिल करने को भी कहा गया। पुरस्कार लेने के बाद रोशनी अपनी माँ से लिपट गई। अगले दिन जब रीना एक प्रतिष्ठित समाचार पत्र पढ़ रही थी तो उसकी नज़र उसमें छपे एक समाचार और बच्चों की फ़ोटो पर गई। उसने देखा कि बीच में खड़ी रोशनी मुख्य अतिथि से अपना पुरस्कार ले रही है। रोशनी की फ़ोटो देखते ही रीना खुशी से फूली न समाई और रोशनी को आवाज़ देकर बुलाया। रोशनी के आते ही माँ ने समाचार पत्र उसके आगे रख दिया और बोली, बेटा, आप कहती थी ना कि मम्मी एक दिन मेरा फ़ोटो भी आपकी तरह पत्र पत्रिकाओं में छपेगा, तो देखो शुरुआत हो चुकी है। यह रही समाचार पत्र में छपी तुम्हारी पहली फ़ोटो।
रोशनी अपनी फ़ोटो देखकर खुशी से नाच उठी और बोली,
मम्मी, मैं अपनी यह फ़ोटो अपनी कक्षा के मित्रों और अध्यापिकाओं को अवश्य दिखाऊँगी।
रीना ने कहा, हाँ बेटा, ज़रूर दिखाना। तुम्हारी इस सफलता से अन्य बच्चों को भी सीख मिलेगी। इस सफलता ने प्रमाणित कर दिया है कि भविष्य में तुम अच्छी चित्रकार बनोगी। मेरी रोशनी हमारा नाम रोशन करेगी। माँ की बात सुनकर रोशनी रीना के गले लगते हुए बोली।
हाँ मम्मी, यह सब सिर्फ़ इसलिए हुआ क्योंकि आपने मेरा साथ दिया। वरना मेरे स्कूल में अभी भी मेरी कई सहेलियाँ ऐसी हैं जो मुझे यह कहती हैं कि उनके माता-पिता उन्हें आगे बढ़ने से रोकते हैं और कहते हैं कि पढ़ाई लिखाई करो, ये सब शौक पूरे करके क्या करोगी? पर मैं तो अपनी माँ का नाम ज़रूर रोशन करूँगी।